हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम है Vishal Sarkar और आप देख रहे हैं विशाल डिजिटल youtube चैनल। तो देखिए, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे मेरे दोस्त भी हैं जो कि मुझसे पूछते हैं कि तू वीडियो कैसे बनाता है, आप वीडियो कैसे बनाते हो, मतलब क्या क्या होता है, क्या चीज़ें होता है। बहुत लोगों को स्टार्ट भी करना है चैनल, तो बहुत लोग बोलते हैं कि अरे हमारे पास तो ये इक्विपमेंट नहीं है, हमारे पास तो Dslr नहीं है, ऑडियो अच्छा नहीं है, बहुत सारे बहाने मिल जाएंगे। देखिए, अगर आपका करने का अगर अंदर से आपका इच्छा है तो आपके पास चाहे कुछ भी हो, अगर आपके पास एक नोकिया का पुराना भी फ़ोन है जिसमें कैमरा है तो भी आप कर सकते हैं। तो आ, मैं आपको आज बताऊंगा कि मैं आखिर मेरा क्या प्रोसीजर होता है, मेरा पूरा एडिटिंग और पूरा मेरा किस तरीके से मैं शूट करता हूँ, किस कंडीशन में मैं शूट करता हूँ, पूरा मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए इंट्रो को रोल करते हैं और आज की वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ लोगों का सबसे पहली मतलब ये जो एक होता है कि Dslr चाहिए वीडियो, मतलब youtube चैनल, पता नहीं मतलब किस टॉपिक में स्टार्ट करेंगे चैनल, मतलब किस बारे में वीडियो बनाएंगे, क्या बोलेंगे कैमरा में, उनको कुछ नहीं पता नहीं। लेकिन नहीं भैया, तो हमें एक Dslr चाहिए, तो Dslr पहले उनको चाहिए। देखिए, आज तक आपने मेरे चैनल पर जितने भी videos देखे हैं, जितने भी स्टार्टिंग के जो आ, कुछ videos थे, मैं बता दूं मतलब वो कौन से फ़ोन से शूट हुआ है। तो आज की इस video में मैं पहली बार अपने चैनल पर आपको दिखाऊंगा कि मैं किस तरीके से वीडियो शूट करता हूं। देखिए, सबसे पहली बात, क्या मेरे videos youtube पे सबसे खतरनाक वाले videos हैं, एकदम तबाही वाले? नो वे। मैं एक नॉर्मल बंदा हूँ, नॉर्मल वीडियो शूट करता हूँ, नॉर्मली एडिट करता हूँ, नॉर्मली अपलोड करता हूँ। देखिए, मैं आज पहली बार आपको कैमरे में बता रहा हूँ कि मेरा उतना कुछ हाई क्लास सेटअप नहीं है, हाई क्लास मेरे पास इक्विपमेंट्स नहीं है, Dslr तो नहीं है, और ना ही मेरे पास कोई high class studio quality mic है। तो पूरा आज बताऊंगा। देखिए, मेरे स्टार्टिंग्स के अगर आप कुछ videos देखेंगे, जो कि मैं यहाँ पर अभी इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, मुझे खुद भी हंसी आता है। तो स्टार्टिंग्स के जो मेरे जो videos थे वो मैंने इस फ़ोन से शूट किया था। दिखाई दे रहा है आपको? इस फ़ोन से, Samsung का फ़ोन था, फ़ोन है sorry, Samsung Galaxy Core Prime इसका मॉडल है। उस वक्त दस ग्यारह हज़ार का शायद मिला था ये, बहुत पुरानी फ़ोन है ये Samsung गैलेक्सी कोर प्राइम। ये फ़ोन अभी नहीं चलता है, जो भी है। फ़ोन आपको कभी भी बेचना नहीं चाहिए, क्यों उसके बारे में मैं अगले एक video में बात करूंगा। तो ये मेरा पुराना फ़ोन है जिससे मैं पहले वीडियो शूट करता था। उसके बाद जो फ़ोन आया वो आया Samsung Galaxy J seven next, तो उस फ़ोन से मैं शूट करता था। फ़िलहाल करंटली मैं जिस फ़ोन में शूट कर रहा हूँ, आप अभी जो ये वीडियो देख रहे हैं जिस फ़ोन में शूट हो रहा है, हाँ ये Dslr से शूट नहीं है, क्योंकि बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि तेरे पास तो Dslr है। नहीं मेरे भाई, ये फ़ोन है, फ़ोन से शूट कर रहा हूँ मैं अभी भी। तो ये है Samsung का गैलेक्सी एम थर्टी, जो कि एक साल पहले लॉन्च हुआ था। ये फ़ोन है और कुछ हाई क्लास नहीं है, थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा है।
किस तरीके से मैं शूट करता हूँ। मैं ओपन कैमरा यूज़ करता हूँ, एक एप्लीकेशन है हाँ, कैमरा एप्लीकेशन जो कि मैनुअल आप कैमरा को अच्छे से उसमें एडजस्ट कर सकते हो। उसके बारे में मैं एक अलग डिटेल वीडियो बनाऊंगा, अगर आप चाहते हैं तो कमेंट में बता दीजिए, तो पूरा मैं वो कैमरा सेटिंग के बारे में आपको बता दूंगा। यही है, माइक है यहाँ पर मेरे पास, ये इसके बारे में बहुत बार मैंने बात किया है। बोया का बी वाई एम वन करीब डेढ़ दो हज़ार के आसपास ये आपको अभी अमेज़न पर मिल जाएगा। अभी शायद ढाई कुछ हो गया क्योंकि इसका बहुत डिमांड है। अच्छा माइक है, बहुत पहले ये भी लिया था मैंने, लेकिन पहले मैंने जब स्टार्ट किया था वीडियो तब पता है मेरे पास क्या था, सिर्फ Samsung का जो वो वाइट कलर का आता था ना हेडफोन, उस हेडफोन के इंटरनल माइक से मैं रिकॉर्ड करता था। तो आजकल के देखिए कुछ दिन पहले भी, दो तीन दिन पहले एक लड़का है कोलकाता से, मैं यहाँ पर किसी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन उसने मुझे कांटेक्ट किया और उन्होंने बताया कि मैंने आपका videos देखा, बहुत अच्छे आप Dslr वगैरह से शूट करते हो और आपका ऑडियो भी बहुत अच्छा है, तो मैं आपसे कोलैब करना चाहता हूँ कि हम दोनों का ग्रो हो, मतलब ग्रोथ हो चैनल पर। तो मैंने बोला नहीं भाई, मेरे पास Dslr नहीं है, ना ही मैं कोई हाई क्लास हाई क्लास कोई भी इक्विपमेंट यूज़ करता हूँ, मैं आप ही की तरह स्मार्टफोन यूज़ करता हूँ और नॉर्मल सिर्फ मेरे पास एक माइक है, वो तो आप भी ले सकते हैं। तो उस बंदे को विश्वास नहीं हुआ। मैंने ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं बहुत बढ़िया करता हूँ, बिल्कुल नहीं, मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि मैं क्या करता हूँ। एडिटिंग के लिए एडिटिंग के लिए मैं प्रीमियर प्रो इस्तेमाल करता हूँ। हाँ, प्रीमियर प्रो पेड सॉफ्टवेयर है मुझे पता है, लेकिन जब आप एक इस तरीके के स्टेज में आता है तो आपको थोड़ा सा इन्वेस्ट तो करना पड़ेगा ही। लेकिन पहले मैं किससे एडिट करता था? पहले मैं वंडरशेयर के फिल्मोरा से एडिट करता था, जो कि एकदम मतलब बिगिनर लेवल के लिए है सॉफ्टवेयर, वंडरशेयर फिल्मोरा, उससे मैं एडिट करता था। उसके बाद मैंने बहुत सारे सॉफ्टवेयर चेंज किए। उसके बाद मैं आया वेगस प्रो पे, सोनी वेगस प्रो, जिससे मैं एक साल पहले भी एडिट करता था, लेकिन फ़िलहाल मैं करता हूँ एडोबे का प्रीमियर प्रो से। तो अभी आप देखेंगे कि आजकल के जो क्रिएटर्स हैं, आजकल के जो लोग नए जो यंग यंग जनरेशन है जो कि videos बनाना चाहते हैं, तो उनको बहुत कुछ चाहिए, अच्छा सेटअप चाहिए, अच्छा लाइटिंग चाहिए, अच्छा कैमरा चाहिए, अच्छा माइक चाहिए। कुछ नहीं होता है ऐसा। आपका बढ़िया कैमरा आपके पॉकेट में मौजूद है, आप अभी ये वीडियो उसी से देख रहे हैं, फ़ोन से। शुरू कर दीजिए सिर्फ, बाकी अपने आप गाड़ी चलने लग जाएगा। फ़ोन से शूट कीजिए। अगर आपके पास डिजिटल कैमरा है, मैं आपको बता दूं कि डिजिटल कैमरा आप इस्तेमाल मत कीजिए, जो आता था ना सोनी का डिजिटल कैमरा जिसको आप बोलते थे, तो उस कैमरे से वीडियो शूट मत कीजिए, क्योंकि उससे मैंने पहले बहुत बार ट्राई किया, लेकिन उसका मतलब वो आईएसओ वगैरह इतना अच्छे से सेट नहीं हो पाता है उस कैमरास में। तो फ़ोन से शूट कीजिए, आपको बहुत ही अच्छा मिल जाएगा। अगर आपको लाइटिंग का प्रॉब्लम आता है तो दिन में शूट कीजिए, छत में या फिर बाहर कहीं पे भी चले जाइए, एक कोना सा पकड़ लीजिए जहाँ पर कम नॉइज़ हो। हाँ, एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बोलूँगा कि वीडियो का अगर क्वालिटी भी ख़राब है, लेकिन ऑडियो का क्वालिटी का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। ऑडियो की क्वालिटी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। थोड़ा कहाँ कहाँ करेगा कौवा वगैरह जो, वो तो मेरा भी करता है, वो सब ठीक है, लेकिन अगर कुछ बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा नॉइस आ रहा है या फिर आपका ऑडियो कट कट के आ रहा है, कैसा लो क्वालिटी ऑडियो है, तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है youtube पे, मतलब ये सुनने में अच्छा नहीं लगता है। तो उसके लिए आप दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये का माइक आपको मिल जाएगा अमेज़न पर, जो कि लैपल माइक है, बिल्कुल इसी की तरह, लेकिन ये बहुत हाई क्लास है, मतलब हाई क्वालिटी, सॉरी अगर आवाज़ आया तो इसमें, तो ये बहुत ही हाई क्वालिटी माइक है, लेकिन दो सौ रुपये की माइक से भी काम बन जाएगा। वो माइक भी मेरे पास अब भी है, उससे मैंने पहले स्टार्ट किया था, उससे पहले तो मेरे पास हेडफोन का माइक था जो कि मैंने आपको बता दिया। एडिटिंग आप किस में करेंगे? अब आप बोलेंगे कि भाई मेरे पास तो लैपटॉप कंप्यूटर कुछ नहीं है, एडिटिंग मैं किस में करूँगा? स्मार्टफोन में करेंगे। स्मार्टफोन में बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर है, काइन मास्टर है, फिल्मोरा गो है, बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर है जिनमें आप एडिट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे सॉफ्टवेयर, बहुत ही पावरफुल सॉफ्टवेयर है, उससे एडिट कीजिए। और जियो तो है ही आपका, उसमें लगा लीजिए अपलोड और चैनल अपने आप ग्रो कर लेगा। अब आप बोलेंगे कि मैं कौन सा लाइटिंग इस्तेमाल करता हूँ। देखिए, पहले जब मैंने स्टार्ट किया था मेरे पास लाइटिंग नहीं था, ट्यूबलाइट की लाइट से हो जाता था और कभी-कभी बाहर चले जाता था तो धूप के रोशनी से हो जाता था। लेकिन फ़िलहाल मैंने सॉफ्ट लाइट ख़रीदे है अमेज़ोन से। चीप लाइट है, उतना हाई क्लास जो गोडॉक्स वगैरह का या फिर एपर्चर के जो लाइट्स आते हैं वो नहीं है, नॉर्मल से लाइट्स है, मुझे अमेज़ोन से मिला है। तो अमेज़ोन पे उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, माइक का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा अगर आप लेना चाहते हैं तो। वैसे अगर लाइट माइक नहीं है तो भी आप कर सकते हैं हेडफोन के माइक से, और सूरज की रोशनी तो है ही हमेशा। अब देखिए, youtube में ग्रो करने के साथ साथ एक और चीज़ भी होता है कि सोशल मीडियाज़ जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, उस पर भी आपको ग्रो करना चाहिए। मतलब वो भी बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट करेगा youtube के ऑडियंस को ग्रो करने में। तो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है जो कि आप यहाँ पर अभी देख सकते हैं, फ्लैश हो रहा है साइड में। तो ये जो आप फोटो देख रहे हैं ना इंस्टाग्राम के फ़ोटोज़, बहुत सारे मैंने दोस्तों ने बोला कि तूने Dslr कब खरीदा? भाई मेरे को नहीं बोला, हमें नहीं बोला, Dslr मैंने नहीं खरीदी। ये जो फ़ोटोज़ आप देख रहे हैं इसी फ़ोन से शूट किए गए हैं, Samsung का गैलेक्सी एम थर्टी से। तो इस फ़ोन से देखिए, आपके पास ये मैटर नहीं करता है कि आपके पास कौन सा इक्विपमेंट है, आपके पास कौन सा कैमरा है, मैटर ये करता है कि आप उस चीज़ को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करते हैं, किस तरीके से उसको यूज़ करते हैं, ये मैटर करता है। तो ये जो आप फ़ोटोज़ देख रहे हैं, मतलब देखे आपने, तो ये सारे फ़ोटोज़ मैंने इसी फ़ोन से लिया है। और लाइटरूम, पता है आप सभी को, एडोबे का लाइटरूम आता है, उसमें मैंने एडिट किया है, कुछ एडिटिंग फ़ोटोशॉप में किया है। तो इस तरीके से आप अपने सब कुछ ग्रो कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है हाई क्वालिटी इक्विपमेंट्स, ये सब धोखा है सिर्फ। हाँ, एक टाइम अब आएगा जब आप बहुत ज़्यादा ग्रो करेंगे और आपको पैसे भी आने लग जाएंगे, तब आप इन सब चीज़ों पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऑब्वियसली अगर आप बहुत ज़्यादा आपका सब्सक्राइबर है, आपका बहुत ज़्यादा इनकम हो रहा है, तब तो आपको अपना जो है प्रोडक्शन क्वालिटी को इम्प्रूव करना ही होगा। उस वक्त आप Dslr लीजिए, रेड कैमरा लीजिए जिससे फिल्म शूट होता है, एरी एलेक्सा, बहुत सारे कैमराज हैं ऐसे। और सेनहाइजर का माइक, वो सब मैं बाद में एक वीडियो में बोलूँगा, तो उसमें फिर आप जाके शूट कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल स्टार्टिंग के लिए मुझे नहीं लगता कि आपको हज़ार हज़ार लाख लाख रुपए खर्च करने की ज़रूरत है। तो बस यही आज के लिए था। अगर आपको इसके बारे में कुछ और जानना है, कुछ अगर मैंने यहाँ पर मिस कर दिया या फिर कुछ इन डिटेल में आपको कुछ जानना है तो मुझे कमेंट में बता दीजिए, मैं जल्द से जल्द कोशिश करूँगा उसके बारे में एक वीडियो लाने का। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबा लीजिए, जिससे ये होगा कि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और कोई सवाल है तो कॉमेंट भी कर दीजिए। Good bye.